बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं भैया आप लोग? RATNA NAHI है, SAMAJHNA HAI। Sindh textbook board first year chemistry chapter number 8 acid bases and salts, इसका पार्ट 11 हम करने जा रहे हैं। MCQs, short question answers, long question answers, part 11। Copy pencil ले लीजिए, लेक्चर को नोट करना है और मुस्कुराते रहना। खैर लेक्चर तो नहीं है ये, हाँ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स थोड़े से डिस्टर्बिंग हैं, लेकिन वीडियोस के अंदर खैर मैं ऑलरेडी सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब यहाँ पर जल्दी जल्दी आप mcqs तो खैर बुक की बैक साइड पे होते ही हैं, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया सेकेंड ईयर की chemistry की बुक के अंदर भी मैंने बहुत सारी मिस्टेक्स निकाली, तो आप भी देख लीजिए ज़रा क्या कहाँ मिस्टेक्स होंगी इसके अंदर। पहले mcqs के अंदर बोल रहा है कि एच टू एस ओ फोर जो है ना वो स्ट्रॉन्गर एसिड है एसिटिक एसिड से, बिकॉज क्योंकि इसकी वजह क्या है, इसकी वजह है सी में लिखी हुई its degree of ionization is high. H two S O four की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन जो है वो हाई है, इसलिए पहले का जो है वो हो गया सी। सेकंड वाला जो है इसको देख लेते हैं, इसके अंदर बोल रहा है aluminium oxide is amphoteric oxide because it reacts with. Aluminium oxide जो है वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड है क्योंकि ये रिएक्ट करता है, इसमें भी सी है कि एसिड से भी रिएक्ट करता है और बेस से भी रिएक्ट करता है, तो यहाँ सी जो है सेकंड का, इस पर आप टिक लगा लीजिए, ठीक है। नंबर 3, अच्छा ये कौन से पेज नंबर पे, पेज नंबर भी बता दूं ताकि आपको परेशानी ना हो। पेज नंबर जो है ये 179 पेज पे है, ठीक है। तीसरा जो है बोल रहा है इनमें से कौन सा जो है वो बफर सोल्यूशन नहीं है, ये बता दीजिए। तो ये जो डी वाला है ना ये बफर सोल्यूशन नहीं है। वजह क्या है, बफर सोल्यूशन में कम अज़ कम एक चीज़ को वीक होना शर्त है, ठीक है। तो यहाँ पर डी में हम देखते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड। सोडियम हाइड्रोक्साइड भी स्ट्रॉन्ग बेस है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो ये नहीं होगा बफर सोल्यूशन, किसी एक को वीक होना ज़रूरी है। तो ये 3 में हमारे पास आ गया डी। 4 में जो है इसमें देख लेते हैं क्या है। 4 में जो है हमारे पास बोल रहा है इनमें से कौन सा ऑक्साइड जो है एम्फोटेरिक इन नेचर है, ये बता दीजिए। तो यहाँ पर जो हमारे पास 4 में एल्युमिनियम ऑक्साइड जो है ये जो है वो एम्फोटेरिक इन नेचर है, तो डी जो है इसके ऊपर आप निशान लगा लीजिए। नंबर 5, इनमें से कौन सा जो है पीएच के सोल्यूशन में तब्दीली नहीं लाता? इसमें कौन सा है जो कि पीएच के सोल्यूशन में तब्दीली नहीं लाता? ये पांचवा वाला उसने आपसे पूछा है, ठीक है। तो ये हमारे पास सोडियम क्लोराइड सी जो है, ये वो सॉल्ट है जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलके बनता है, इसलिए ये पीएच के सोल्यूशन में कोई भी जो है वो सॉरी सोल्यूशन के अंदर जो है सोल्यूशन के पीएच में कोई चेंज नहीं लाता। तो ये सी जो है इस पर आप टिक लगा लीजिए, ये फाइव का सी सोडियम क्लोराइड। अच्छा, उसके बाद बोल रहा है छठे नंबर पे अमोनिया का जो है वो कॉन्जुगेट एसिड कौन सा है? तो अमोनिया का जो कॉन्जुगेट एसिड जो है, अब फ़र्क एसिड कॉन्जुगेट एसिड और कॉन्जुगेट बेस के अंदर सिर्फ एक चीज़ का है, बड़ी आसानी से टोटल प्रोटॉन काउंट कर लें, टोटल जितने एटम हैं उनके प्रोटॉन काउंट कर लें, एक का फ़र्क होगा, एक का फ़र्क होगा, ठीक है भाई, एक का आपको फ़र्क होगा। तो ये अमोनिया का जो कॉन्जुगेट एसिड है, अच्छा, और जो कॉन्जुगेट एसिड है वो ये हमारे पास अमोनियम आयन है, तो ये ए जो है छठे का, इस पे आप टिक लगा लीजिए, ए जो है सिक्स का ए है। सेवन जो है हमारे पास, उसमें बोल रहा है आपसे कौन सा सॉल्ट है जो कि सॉल्ट जो कि एसिड, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस की न्यूट्रलाइजेशन की वजह से बनता है। कौन सा सॉल्ट है जो कि वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस की न्यूट्रलाइजेशन की वजह से बनता है? तो इनमें से कौन सा सॉल्ट है? ये सातवें का सी है और ये सोडियम कार्बोनेट है। सातवें का सी है सोडियम कार्बोनेट, ये वाला। आठवां mcqs जो है इनमें से बोल रहा है इनमें से कौन सा बयान, कौन सा स्टेटमेंट जो है बेसिस के बारे में वो सही नहीं है। तो ये डी वाला है कि they turn blue litmus red, तो ब्लू लिटमस को रेड में ये नहीं करते भाई, ठीक है ना। तो बेसिस का काम ये नहीं है, हाँ एसिड्स का काम है वो रेड की तरफ जो जाते हैं। तो ये वाली स्टेटमेंट बेसिस के हवाले से सही नहीं है। तो ये आठवें पे आप डी पे टिक लगा लीजिए, ठीक है भाई। नौवां और दसवां, नौवें में क्या बोल रहा है आपसे, कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर, उनके अंदर जो फ़र्क होगा वो क्या होगा? ये तो बड़ा ही आसान है, कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर में सिर्फ एक प्रोटॉन का फ़र्क होता है, तो ये नवे का बी है, ठीक है, इस पर आप टिक लगा लीजिए। आखिरी दसवां जो है सॉल्ट जो है वो बनता है न्यूट्रलाइजेशन, वो सॉल्ट जो कि वीक एसिड और वीक बेस की न्यूट्रलाइजेशन की वजह से बनता है, उसको वो कौन सा है इनमें से? तो यहाँ पर ही हमारे पास सी है अमोनियम साइनाइड, तो इस पे आप टिक लगा लीजिए, सी जो है ठीक है भाई, ये हो गए mcqs। अब शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स जो हैं उनकी तरफ चल लेते हैं। और ये short question answers, long question answers, ये मैं सारे एक्सप्लेन जो है ना ऑलरेडी कर चुका हूँ, इनकी एक्सप्लेनेशन मैं वीडियो लेक्चर्स के अंदर दे चुका हूँ, तो यहाँ तो मैं दोबारा एक्सप्लेनेशन आपको नहीं दूंगा, ठीक है ना। सिर्फ मैं आपको डायरेक्टली सवाल पढ़ के बता दूंगा वर्बली इसका। ये क्वेश्चन नंबर 1 है शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स में, शॉर्ट क्वेश्चंस। इसका क्वेश्चन नंबर 1 जो है, पहले तो आपसे बोल रहा है कि भाई क्योंकि सवाल को समझना सबसे मुश्किल काम है, आप ज़रा सवाल को समझें वो आपसे बोल क्या रहा है। इसमें वो आपसे बोल रहा है कि भाई सबसे पहले तो डेफिनेशन बता दीजिए पीएच की और पीओएच की, कि इसकी डेफिनेशन क्या है। तो इसकी डेफिनेशन, इस पे पूरा कंप्लीट लेक्चर बन चुका है। Negative logarithm of the hydrogen ion concentration is called pH, और negative logarithm of the concentration of hydroxide ions is called pOH। ये इसकी डेफिनेशन हो गई। फिर कह रहा है आल्सो शो दैट, साबित कीजिए। ये शो का मतलब जहाँ भी आता है ना, इसका मतलब होता है साबित करना है, आपने प्रूफ करना है किस चीज़ को, कि पीएच प्लस पीओएच जो है ये 14 के बराबर है। तो इसको साबित कर लेते हैं। आंसर बोल रहा है इसको बताएं। अब ये देखें, ये जब ही मुमकिन है जब ये पीएच जो है इसकी वैल्यू 7 हो और पीओएच की वैल्यू 7 हो, क्योंकि इन्हीं को जमा करेंगे तो 14 आएगा ना। आसान सी लॉजिक है, इसमें कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं। अब ये साबित करना है कि पीएच की वैल्यू ये 7 आई कहाँ से, ये पीएच की वैल्यू 7 आई हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन की वजह से। हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन 1.0 into ten raise to power minus seven होती है, ठीक है। तो आप ये 1.0 कर लें या 1 कर लें, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। और जब आप फार्मूला लगाएंगे अब यहाँ पर पीएच फाइंड आउट करने का, ठीक है, पीएच फाइंड आउट करने का जब आप फार्मूला लगाते हैं तो पीएच बराबर होता है negative log hydrogen ion concentration के। हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन आपके सामने जो है वो ये रही 1.0 point zero into ten raise to power minus seven, ठीक है। बाकी ये तफसीलात एग्जाम्पल्स में मैं सारी बता चुका हूँ आप लोगों को कि कौन कौन से स्टेप्स करेंगे। जल्दबाजी मत कीजिएगा, नहीं तो गलती कर जाते हैं आप इसके अंदर। यहाँ पर लॉग के दो लॉज लगते हैं, फर्स्ट लॉ और थर्ड लॉ। तीन लॉ हैं ना लॉग के, first law and third law यहाँ पर लगेगा। सारा तरीका, इन सारे स्टेप्स को किया करें रफ वर्क में, फिर भले आप यहाँ शॉर्टकट में आंसर लिख दें। तो बहरहाल इसका जवाब जो आएगा यहाँ पर 7 आएगा।
ठीक है, तो पीएच का सेवन इस तरह से आया है हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन को लेकर। ठीक है, दूसरा अब पीओएच जो है इसका भी, ये भी सेवन होना चाहिए, तो फिर इसके लिए हाइड्रोक्साइड आयन कंसंट्रेशन जो है वो आपको पता होना चाहिए। हाइड्रोजन हाइड्रोक्साइड आयन कंसंट्रेशन वो कितनी होती है, one point zero into ten raise to power minus seven, ये भी वही होती है। फार्मूला अप्लाई करेंगे पीओएच का, P O H is equal to minus log और हाइड्रो ऑक्साइड आयन कंसंट्रेशन, और यहाँ पे आप इसकी जगह पे इसकी वैल्यू पुट करेंगे one point zero into ten raise to power minus seven, और फाइनली आपके पास पी ओ एच जो है वो उसकी वैल्यू भी सेवन आ जाएगी। तो पी एच की वैल्यू भी सेवन आ गई, पी ओ एच की वैल्यू भी सेवन आ गई, ये लिखिए और उसके बाद फिर बाकी ये तो आपके नोट्स में मौजूद होगा, नोट्स को देख लिया करें, उसमें स्टेप बाय स्टेप जो है वो लिखा होता है। नोट्स को फॉलो करें लेकिन समझ के फॉलो करें, मेरा मकसद आपको ये है। ठीक है भाई, तो इस ये इसके पीछे बैकग्राउंड ये है कि अब ये देखें, ये P H plus P O H, ये बोल रहा है यही साबित करें, साबित कर दिया। ये कौन सा वाटर होगा, ये हंड्रेड परसेंट प्योर वाटर होगा। और ये कौन सी आयनाइजेशन होगी, ये वाटर के मॉलिक्यूल्स की आयनाइजेशन होगी, सेल्फ आयनाइजेशन होगी, ऑटो आयनाइजेशन होगी कि किस टेम्परेचर पर, पच्चीस डिग्री टेम्परेचर पर वाटर के मॉलिक्यूल्स खुद ही जो है वो आयनाइज होंगे। ठीक है, हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन्स में कितने होंगे, कितनी मिकदार में होंगे, कितनी तादाद में होंगे, या दूसरे लफ्ज़ों में उनकी कंसंट्रेशन क्या होगी हाइड्रोजन आयन की और हाइड्रोक्साइड आयन की, वो ये रही one into ten raise to power minus seven, one into ten raise to power minus seven. बहरहाल ये वीडियो मैंने बनाई है और उसमें मैंने तफसील से सारी चीज़ें समझाई हैं कि भाई ये क्या है, सब कुछ बताया। वीडियो देखिए, यहाँ तो अभी मैं पूरी बात नहीं कर सकता ना, वरना फ़ायदा फिर उन वीडियोज़ को बनाने का। क्वेश्चन नंबर टू जो है इसमें आपसे बोल रहा है वाई, ये वाई वाले सवाल बड़े मज़े के होते हैं। बोल रहा है एक्वस सोल्यूशन है अमोनियम क्लोराइड का, एक्वस सोल्यूशन अमोनियम क्लोराइड का, यानी कि एक बीकर है, उसमें आपने पानी लिया है और पानी लेने के बाद ये सॉल्ट होता है, अमोनियम क्लोराइड सॉल्ट है, ये आपने इसमें डाल दिया। अब जब आपने सॉल्ट को इस पानी में डाला है तो तीन पॉसिबिलिटीज़ हैं यहाँ पे। आया ये सोल्यूशन जो है वो एसिडिक हो सकता है कि इसके अंदर हाइड्रोजन आयन की मौजूदगी की वजह से, या ये सोल्यूशन बेसिक हो सकता है हाइड्रोक्साइड आयंस की मौजूदगी की वजह से, या ये सोल्यूशन न्यूट्रल हो सकता है और न्यूट्रल की दो शर्तें हैं कि आया सिरे से हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयंस जो हैं वो हैं ही नहीं सोल्यूशन के अंदर, वो हैं ही नहीं, जबकि ये मुमकिन नहीं होता। हमेशा हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयंस मौजूद होते हैं, ठीक है। तब किसी सोल्यूशन को आप न्यूट्रल कहेंगे कि हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन हैं ही नहीं। या दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि हाइड्रोजन आयन जितने हैं उतने ही हाइड्रोक्साइड आयंस भी मौजूद हैं, बराबर हैं, तो ये सोल्यूशन फिर न्यूट्रल कहलाएगा। तो ये तीन पॉसिबिलिटीज़ हैं आपके इस अमोनियम क्लोराइड सॉल्ट को इसमें डालने के बाद। ठीक हो गया भाई। तो वो यही आपसे पूछ रहा है कि ये जो, अच्छा उसने बता दिया है, उसने बोला why ammonium chloride salt solution जो है ये एसिडिक होगा, अल्कलाइन नहीं होगा। अल्कलाइन मतलब बेसिक, ये एसिडिक होगा, मतलब इसमें हाइड्रोजन आयन मौजूद होंगे। इस पर कंप्लीट तफसील से सॉल्ट्स और उसकी टाइप्स के अंदर हम तफसील से बात कर चुके हैं, हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रोलाइसिस को लेके और किस तरह जो है वो, आ, सॉल्ट्स की टाइप्स बनती हैं, टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4, इसके अंदर ये सारी की सारी चीज़ों को हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है ना। यहाँ तो मैं आपको सिर्फ एक ओवरव्यू इसका हल्का सा दे दूँगा। इस सॉल्ट को हमें देखना पड़ेगा कि ये सॉल्ट जो है आया, वो ये आया कहाँ से है। यकीनन एसिड और बेस से मिलकर ही ये सॉल्ट बना है, एसिड और बेस से मिलकर ही ये बना है। एसिड स्ट्रॉन्ग है या बेस स्ट्रॉन्ग है? बेस जो यहाँ इस्तेमाल हुआ है वो अमोनिया इस्तेमाल हुआ है और एसिड जो यहाँ इस्तेमाल हुआ है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है वो इस्तेमाल किया गया है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है और अमोनिया जो है वो वीक बेस है। इसका मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से मिल के, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से मिल के ये क्या बना है, ये अमोनियम क्लोराइड सॉल्ट बना। और कोई भी ऐसा सॉल्ट जो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से मिलके बनेगा उसको आप पानी में जब डालेंगे जो सोल्यूशन बनेगा वो एसिडिक बनेगा, वो अल्कलाइन नहीं बनेगा। और अगर आप इसको रिवर्स कर दें कि आपका एसिड जो है वो वीक एसिड है और बेस जो है आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, तो फिर आपका सोल्यूशन अल्कलाइन बनेगा। ठीक है भाई, बाकी ये मुकम्मल बात नहीं है। देखें मैं बार बार कह रहा हूँ, यहाँ पर मुकम्मल बात सारी तफसील मैं वो वीडियो बना चुका हूँ, उसमें देख लीजिए आप। क्वेश्चन नंबर 3 जो है इसके अंदर ये क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 3 में बोल रहा है write down conjugate base of each of the following acids. लिखने की बोल रहा है आपसे। मैं बार बार समझाता हूँ कि भाई आप सवाल को थोड़ा सा समझा करें कि सवाल आपसे बोल क्या रहा है। वो आपसे बोल रहा है लिखिए, राइट, आपको लिखना है। क्या लिखना है? वो बोल रहा है कि यहाँ पर जो है कॉन्जुगेट बेस लिखिए, कॉन्जुगेट बेस लिखिए।
अब ये कॉन्जुगेट एसिड, कॉन्जुगेट बेस, ये तफसील से मैं वीडियोस के अंदर तफसील बता चुका हूँ कि ये कॉन्जुगेट एसिड क्या होता है। कोई भी कॉन्जुगेट एसिड होगा ना, कोई भी कॉन्जुगेट बेस होगा, उसका, उसके एक पप्पा होंगे एसिड। इसी तरह कोई भी कॉन्जुगेट एसिड होगा उसके एक पप्पा होंगे बेस, यानी कि उसको पैदा करने वाले, उसको दुनिया में लाने वाले। तो यहाँ पर वो यही बोल रहा है कि ये कॉन्जुगेट बेस जो है वो दिए गए हैं, एसिड्स जो हैं वो दिए गए हैं, ये एसिड्स उसने दे दिए नीचे, बोल रहा है इनके जो है वो बता दीजिए कॉन्जुगेट बेस। तो एसिड देख लें पहले कौन कौन सा है, H two S O four, H two S O four, और उसके बाद जो है वो हाइड्रोजन सल्फाइड है। तीसरे नंबर पे जो है वो अमोनियम आइन है, ये भी एसिड है। और चौथे नंबर पे जो है वो फॉर्मिक एसिड है, एच सी ओ ओ एच, इसको फॉर्मिक एसिड कहते हैं। तो अगर आपको इनके कॉन्जुगेट बेस देखने हैं तो इनकी इक्वेशन बनाइए पहले। ये सारे एसिड्स हैं, सारे एसिड्स हैं, आप इनकी इक्वेशन बनाइए। सल्फ्यूरिक एसिड को जब आप पानी के अंदर डालेंगे तो दो हिस्सों में सल्फ्यूरिक एसिड आयनाइज होता है, first phase, second phase. First phase में एक हाइड्रोजन आयन रिलीज हो जाएगा और यहाँ क्या बचेगा, एक हाइड्रोजन निकल गया तो एक हाइड्रोजन बचेगा और ये बन, बन जाएगा hydrogen sulphate ion, hydrogen sulphate ion. तो ये आपका एसिड है और ये आपका कॉन्जुगेट बेस है, जैसे कि वो बता रहा है। तो कॉन्जुगेट बेस जो है वो ये रहा आपका, कॉन्जुगेट बेस ये रहा। मुझे कैसे पता? टोटल प्रोटॉन काउंट कर लीजिए भाई, बड़ा आसान सा फॉर्मूला है। टोटल प्रोटॉन, हाइड्रोजन के दो एटम हैं, सल्फर का एक है, ऑक्सीजन के चार एटम हैं, इनके टोटल प्रोटॉन निकालें और इसके, इसके, इसके टोटल प्रोटॉन निकालें, एक का फ़र्क आपको नज़र आ जाएगा, एक प्रोटॉन का फ़र्क। और यही पहचान है कॉन्जुगेट एसिड बेस की। दूसरा हमारे पास है हाइड्रोजन सल्फाइड, इसको जब आप पानी में डालेंगे तो यहाँ पर भी ये क्या होगा, ये भी दो फेजेस के अंदर जो है आयनाइज होता है, एक हाइड्रोजन आयन पहले निकल जाएगा पानी के अंदर जाके और यहाँ क्या बचेगा, हाइड्रोजन सल्फाइड आयन। तो ये एसिड है, हमें पता है हाइड्रोजन सल्फाइड, और ये हाइड्रोजन सल्फाइड आयन जो है ये सल्फाइड है, I D E, इसको सल्फेट मत बोलिएगा, सल्फेट एस ओ फोर वाला होता है जैसे कि यहाँ पे था। ये हाइड्रोजन सल्फेट आयन है, ये हाइड्रोजन सल्फाइड आयन है। तो यहाँ पर जो है ये हमारे पास क्या होगा, कॉन्जुगेट बेस। उसने बोला ना यही लिखी है, तो ये रहा भाई इसका कॉन्जुगेट बेस। मुझे कैसे पता, दोनों में एक प्रोटॉन का फ़र्क है। ठीक है भाई, अब आगे देख लेते हैं और क्या है तीसरा वाला।
अमोनियम आयन, अब इसकी हालत ही देख लें आप, ये अमोनियम आयन डेफिनेटली कहाँ पड़ा हुआ है, ये पानी में पड़ा हुआ है और ये एसिड का किरदार अदा कर रहा है यहाँ पर, ये पानी में मौजूद है अमोनियम आयन। तो इसको पानी में ही अगर हम देखें तो मज़ीद इसके साथ क्या होगा, ये हाइड्रोजन आयन ले सकता है, यानी कि प्रोटॉन ले सकता है, तो ये हाइड्रोजन आयन या प्रोटॉन दे भी सकता है, ठीक है। तो अगर ये जो है पानी के अंदर दोबारा से हाइड्रोजन आयन दे दे तो अब इसकी पोजीशन हो जाएगी N H three plus hydrogen ion. देखें ना, चार और यहाँ पर तीन, एक हाइड्रोजन आयन निकल गया, वही जो इसने पहले लिया था। तो यहाँ पर ये आपका एसिड हो गया और ये आपका कॉन्जुगेट बेस हो गया, कॉन्जुगेट बेस हो गया, ठीक है। नंबर फोर पे आपके पास फॉर्मिक एसिड है, एच सी ओ ओ एच, इसको जब आप पानी में डालेंगे एच टू एस ओ फोर, तो ये भी आयनाइज होगा, हाइड्रोजन आयन इसमें से निकल जाएगा फॉर्मिक एसिड में से, ठीक है, और आपके पास फॉर्मेट आयन बचेगा, आपके पास फॉर्मेट आयन जो है वो बच जाएगा। तो ये फॉर्मिक एसिड आपका एसिड है और ये जो फॉर्मेट आयन है ये एक्चुअली आपका क्या है, कॉन्जुगेट बेस है, कॉन्जुगेट बेस, ठीक है भाई। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री भी हो गया। अच्छा, फिर आप क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहा है what is mean by self ionization of water. Water की सेल्फ आयनाइजेशन से क्या मतलब है, वीडियोस के अंदर पिछली वीडियोस में तफसील से बता चुका हूँ, देख लीजिए आप। Write the expression of K W, expression जो है वो लिख दीजिए के डब्ल्यू की। तो भाई ये लिख देते हैं, ये आसान सा काम है क्वेश्चन नंबर फोर का, ठीक है। के डब्ल्यू की एक्सप्रेशन ये है, हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन और हाइड्रोक्साइड आयन कंसंट्रेशन, ये है के डब्ल्यू की एक्सप्रेशन, ठीक है। फिर बोल रहा है what is, what is its value at 25 degree centigrade. 25 degree centigrade पर इसकी वैल्यू क्या होगी, तो 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे के डब्ल्यू की वैल्यू जो है वो होगी 1.0 into ten raise to power minus fourteen. कैसे होगी, क्योंकि इसकी होगी 1 into ten raise to power minus seven, इसकी भी होगी 1 into ten raise to power minus seven, और इनको जब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इनकी पावर्स ऐड होके माइनस फोर्टीन हो जाएंगी और आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव और आखिरी क्वेश्चन जो है शॉर्ट क्वेश्चन आंसर का देख लेते हैं। राइट इक्वेशन, इक्वेशन का बोल रहा है कि इक्वेशन लिखिए, राइट इक्वेशन, इक्वेशन लिखने की बोल रहा है आपसे कि इक्वेशन आप जो है वो लिख दीजिए। मैंने इसके भी नोट्स बनाए थे।
हाँ, इक्वेशन जो है, राइट इक्वेशन, पहली बात के दो बातें करने की बोल रहा है। एक तो ये बोल रहा है कि इक्वेशन लिखिए, ठीक है, दूसरी बात कह रहा है इंडिकेट कीजिए, इक्वेशन लिखिए और इंडिकेट कीजिए किस चीज़ को, acid, conjugate acid base pair को, कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर। अब एक इक्वेशन के अंदर दो जो है वो कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर होते हैं, आप देख लें यहाँ पर, ठीक है, एसिड बेस पेयर। अब यहाँ पर पहला जो है हमारे पास नंबर वन पे उसने बोला एसिटिक एसिड है और अमोनिया है, C H three, C H three C O O H plus H two O. जब आप इसको पानी में डालेंगे, सॉरी अमोनिया, इसको अमोनिया में डालेंगे, जब आप अमोनिया में, ज़रूरी नहीं है कि आप पानी में ही डालें, यहाँ आप अमोनिया में डाल रहे हैं इसको, ठीक है। एसिटिक एसिड को जो है वो आप अमोनिया में डाल रहे हैं, तो इससे क्या बन रहा है, इससे अमोनियम आयन बन रहा है, ठीक है। और यहाँ पर जो है वो एसीटेट आयन बन रहा है, C H three acetate ion, C H three C O O minus, क्योंकि इस एसिटिक एसिड से ये हाइड्रोजन जो है वो रिलीज़ हो जाएगा, और जो हाइड्रोजन यहाँ से रिलीज़ होगा, हाइड्रोजन आयन रिलीज़ होगा, वही हाइड्रोजन आयन इस अमोनिया से जाके मिल जाएगा और उसको अमोनियम बना देगा। अब इन दोनों के अंदर क्या फ़र्क है आपको पता है, ये तो एसिड है और ये बेस है, ठीक है। अगर ये एसिड है तो इसका कॉन्जुगेट बेस वहाँ पर क्या होगा, एक प्रोटॉन का फ़र्क, बड़ा आसान है, ये देखें तो ये और इसको देख लें आप, तो यहाँ पर मैं इस एसिटिक एसिड को जो है इसका कॉन्जुगेट बेस ये रहा, इसका कॉन्जुगेट बेस ये रहा, एक प्रोटॉन का फ़र्क है। और क्योंकि ये अमोनिया बेस है, इसका कॉन्जुगेट एसिड ये रहा, अमोनियम आयन, ठीक है भाई। एसिड का कॉन्जुगेट बेस ये रहा, उसने बोला ना मेंशन करें, मेंशन कर दिया, आप चाहें तो लिख भी सकते हैं नीचे, कोई मसला नहीं है, ठीक है। और ये बेस है, इसका कॉन्जुगेट एसिड ये रहा, ठीक है। नंबर टू जो है इसको देख लेते हैं उसने क्या बोला है। नंबर टू के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है आप पानी में डाल रहे हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड है, वाटर एम्फोटेरिक है, एसिडिक भी है, बेसिक भी है, ठीक है। यहाँ से ये हाइड्रोजन आयन निकलेगा और जाएगा वाटर के पास और इसको हाइड्रोनियम आयन बना देगा और क्लोराइड आयन यहाँ पर रह जाएगा। अब ये क्या है हमारे पास, एसिड है, इसका कॉन्जुगेट बेस कौन सा होगा? ये रहा। मुझे कैसे पता? सिर्फ एक प्रोटॉन का फ़र्क है, सिर्फ एक प्रोटॉन का फ़र्क है इसमें और इसमें। ये एसिड है और ये कॉन्जुगेट बेस है, लिख लीजिए, ठीक है। इसका तो आसान है, आप देख भी सकते हैं, हाइड्रोजन है एक प्रोटॉन और क्लोरीन है सत्रह प्रोटॉन, सेवनटीन प्रोटॉन। तो सेवनटीन प्रोटॉन और एक प्रोटॉन एटीन प्रोटॉन हो गए। और यहाँ पर देखें आप सेवनटीन प्रोटॉन, तो एक प्रोटॉन का फ़र्क है, ठीक है। तो ये एसिड है, ये इसका कॉन्जुगेट बेस है, ये बेस है हमें पता है, ठीक है। और इसका कॉन्जुगेट एसिड कौन सा है? ये रहा हाइड्रोनियम आयन, ये बेस हो गया, ये इसका कॉन्जुगेट एसिड हो गया। दोनों में फ़र्क क्या है? एक प्रोटॉन का फ़र्क है, ठीक है भाई। अभी डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस हैं वो रह गए हैं और न्यूमेरिकल्स दो हैं इसके अंदर वो रह गए हैं, वो इंशाल्लाह पार्ट ट्वेल्व में हम करेंगे तो ये चैप्टर हमारा फिनिश हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। फिर इंशाल्लाह केमिकल काइनेटिक्स चैप्टर नंबर नाइन की तरफ हम चलेंगे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। No like no subscribe, only share.